नमस्कार दोस्तों आप सभी के मारे चैनल में वेलकम करते हैं तो आप लोगों को मैंने में एक बहुत बड़ा सवाल कि भाईया क्रिप्टो पे 30% टेक लगा जा रहा है बहुत सारी चीजे की जारी हैं लेकिन इस पर कोई कुछ बोल कि नहीं रहा है मैं आपको बताओं कि कु इंडियन पॉलिटीं हैं पहले मैं अपको बता देता हैं यह आक दो दिन पहले और आज क्या हूआ आस तो मज़ा आ आ गया क्या मज़ा आ गया मैं आपको बताता हूँ ने हुआ ऐसा सा statement लेकर आए ना कि आप लोग इनको देख करें ने कहें कि भा भाई भा क्या ही करते हैं यह लोग और उनके बिरोध में एक करारा तमाचा की बात करें हाँ पर तो किस तरीकी से इन लोगों को मिला तो मैं आप लोगों को भी दिखाने वाला हूँ पहले इनके बारे में 2005 से लेकर के 2020 के बीच ही इस लाइफ लॉंग मेंबर अफ राज आप दे राश्ट्री सोयम सेवक संग ठेक है इनको तो आप ने जाना अब यह स्टेटमेंट क्या दिया मेरे भाई यह बोलें कि यह जो स्टेटमेंट ही देखा देते हैं रूखिया देखिए इन्होंने बोल कि बीजेपी मेंबर सुझिल कुमार मोधी ने कहा कि Monday asked the government to increase tax on cryptocurrencies from the current rate of 30% saying it is a firm of gambling and countries like Japan, German, France and Austria have imposed up to 55% tax on it कहा कि आप देखिए जो 30% tax है ना उसको बढ़ा दीजे कि यह gambling एंड इस पर लगता है लेकिन like Japan, German, France इन्होंने अपने जो tax लगा है 50-55% लगा है सुनिए यह कहानी यह कह रहा है अब फिर नीचे चलते हैं और भी क्या क्या है इन्होंने कहा मैं भी आप लोगों को बताता हूं और फिर यहां पे full articles के बारे में आप टोटल पढ़ते हैं और यहां पे इन्होंने बताया कि अब यहां पे समझ में आगी इतना लंबा चोड़ा article आप लोगों को देखने को मिल रहा है लेकिन मैं आप लोगों को कुछ चंद मिन्तों में आपे कबर कर देता हूं और यहां लोगों को बढ़ाना चाहिए लिए नीचे बताते हैं यहां पे देख सकते हैं कि 28% के बाद यहां पे कितना कर दीजिए 28% कि यहां पे बात की 18% अभी लग रहा है exchanges के उपर तो कहीं ने कहीं मेरे भाई अगर exchanges के उपर अगर ये चीजे होंगी तो कहीं ने कहीं हम लोग से जो charges है और ज़्यादा वसूलेंगे तो कहानी यही आजएगी गुमापिरा के बाद ये चड़ा बड़ा के इस तरीके से इस तरीके से इन्होंने प्रिजेंट किया है कि देखो इस तरीके से इसा इसा कॉइन होता है ये तो बहुत कम आपने tax लगाया इस तरीके की बाते इन्होंने करी अब अगर मैं बात करूँ आज की डेट में तो प्रियंका चतुरवेदी जी जो है सिउसेना में माराष्टरा से तो उन्होंने क्या statement दिया वीडियो के माधिम से समझते हैं और ऐसा करारा जवाब दिया है ना कि आप लोग सुन करके हो कि वा भाई मौच कर दी तो आप statement सुनिया और comment section में बताईए कि इनकी बातों से अपसाहमत है या नहीं जिस तरीके से बताया गया इस पर tax लगाओ, tax लगाओ, tax लगाओ, tax लगाओ, और बढ़ाओ, क्यूंकि बाकी सारे देश कर रहे हैं उससे मुझे ध्यान आता है जब देश में computer आया था तो हमारा ये विपक्षी था जो बेलगारी लेकर बाहर आकर oppose कर रहा था लाक हो लाक हो युगा बेलोजगार हो जाएंगे बेलोजगारी चल्म शीमा पर बढ़ जाएगी ये सरकार, युगा विरोधी सरकार हैं और क्या हुआ, computer आने के बार अगर किसी देश को सबसे जादा फाइदा हुआ, देश के युगाओं को फाइदा हुआ, वो भारत के बच्चों को फाइदा हुआ, आज हम बड़े-बड़े leadership roles में हैं, दुनिया भर में leadership roles में हैं, तो उसका फाइदा हमारे युगाओं को को फार스타ं के बागी साहरे करेग्ए वार हुआ, और ऑगर कर्यर गलत है है, और अगर गलत है और और फो च्जोस करना चाहरे है तो उंको रोक जाने की कोशिश की जाए है, तो बिदुर आ गले, तो यह बिल्गल वही बगते हो अरिज हम के नहीं समझ पा रहे हैं कि चैँ़ इकोसिटम बननाई की ज़रुवत क्या है, वेब 3.0 हो गया है, तो इसलिए हम उसको टैक्स भी करेंगे और हम उसका चिप्टू रेगुलेशन भी नहीं नहीं निकालेंगे, मैंने आपको इंप्यूटर का उधारन दिया, ऐसे ही इंटरेट जब आया था, देश में ही के दु आज आप कालिफोनिया लेख लिए उनाइट सेस्टेस लिए यॉर्प लेख लिए जो जो बड़ी बरी बर्ती नाशनल्स हैं, इसको हमारे इंडिन्स ही करते हैं, तो आज वही तैलन अगर हमारे थेश में इसी कंपी बनाता, तो का ओमारे थेशों फादा नहीं होता? दोसों, आप लोगों के बन में बहुत बड़ा सवाल की आप क्या होगा है? इन लोगों के स्टेटमेंट माहिने रखते हैं या नहीं रखते हैं, तो एक चीज़ आप लोगों के बता देता हूँ, कोई भी विधेक होता है, जो कोई भी कानून होता है, आप लोगों के पता है, या तो राजसभा में पहले पारित हो जाता है, फिर वो लोगसभा में टॉटल होता है बस राज्य सबाइए एक बार बोल सकता है कि भाईए एक बार देख लिजे इसमें यह यह चीज़े हैं अब उसके बाद भी लोकसबा क्या आत्म होता है कि उसको माने या ना माने तो आप कहा नहीं है आप लोगो के आखें के सामने है कुछ यह आपके दिया हुआ तो आपका क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताए हमको तो एक लिए वीडियो के सब्सक्राइब करें